नमस्ते दोस्तों अजी जी के टैर्स गाड़न में आप सबी का स्वागत है तो देखिए हमने अपना ये टैर्स गाड़न हमने 2nd फ्लोर पे ये बनाए हुए है तो चलिए हम आपके अपने पुम लिखाते हैं टैर्स गाड़न का देखिए जो वेश्ट होते हैं वाशिंग तो यह क्रिसमस का पौधा कम से कम 15 साल पुडाना है कितना बढ़िया इसका ग्रोष हुआ है तो ऐसी वेश्टी डबो में हम ने विज्या का पौधा और यह सारे पौधे देखते हमने पारे वेश्टी डबो में ने लगा रहे हैं उसके पौधिया से पौधे रहे हैं ऑभी भी इसमें एक गुलाब लगा है यह माउजी के पौधे हैं जिसमें काफी से इंदाते हैं और इसमें पाकर पाért रहे है और यह जवाईन है काफी इसका पौधा है यह हमारे पॉदी में के और यह गुलाब है यह हमारा देखिए अपराजिता का पौधा है जिसको हमने बीद से लगाया है यह हमारे उग रहे हैं बाकि यह सारे पौधे हमने यह दूखास भी लगाया हुआ है जो काफी अच्छा ग्रोव कर रहा है हमाना और यह हमारा जैस्म बाकि यह हमने अजवाइन के पौधे भी लगाया दिये हैं जो अजवाइन काफी अच्छे हमारे हो गये हैं अभी हमें इसे निकालना है और यह पत्खर चट्टा देखिए तारे पौधे हैं और यह देखिए लगाया है जो काफी अच्छे हमारा ग्रोथ कर रहा है यह हमारा तुलसी जी का प्धा है जिसे हमने वीजों से बनाया हुआ है लगाया हुआ है इसके लिए हमने कोई खरीदा नहीं है साइट में इदल ठोकी तुलियों और यहीं अगाया है हमने जो कुरह जोते हैं और लगाते हैं Allagd लगाई है अभी हमारी तुरोईया लगी हुई है और ये लाल साद लगाया है जो वेस्ट तर्मकॉल के डब्डे होते हैं उसी में हमने अपने पीड़ बैगन ये हमने खीरे का पौधा भिंडी के पौधे ये नेनुवे ये देखे एक नेनुवा इसमें लगा हुआ है हमने अपने टैरस गार्ण में लगाए है और ये देखे कद्दू का पौधा है जिसे हमने अपने वेस्ट डब्डो में लगाए है और ये बोरो के पौधे हैं ऐसी करके हमने ये करेले भी लगाए हुए है जो वेस्ट डब्डे हैं काफी करेले हमको मिले हैं यहां से और ये अर तो यह देखिए छोटा सा यह बैगन का पेड़ पौधा है इसमें कितने सारे बैगन लगए उए हैं तर्पूजे लगए हैं यह अर्वी के पत्ते ऐसी करके हमने यह पालक भी लगाए हैं किस्टी डबो में लगे हुए हैं कड़ी पत्ता है और ये देखिए सबी चीज हमने वेश्ट डबो में मिर्च के पौधे लगाए हैं जो हमें काफी मिर्च मिली अरहुल का फूल है और ये देखिए स्टार फूल है ऐसे करके हमारी काफी सब्जियां हमें मिल जाती हैं और ये लाल साग लगाए हुए है ये निन्वा जी हुनी है, जी स्टार फूल है, अगर आपके भी छत्पे थोड़ी मुड़ी जगए है, तो आप अपने छत्पे ऐसे ट्यारिस गारें बना सकते हैं, और अपने घर को हरा भरा कर सकते हैं,